Students, welcome to my desk. आज है डेट 19 मई 2020। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपके सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो पेन पेपर ऑन कर लीजिए और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए और वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मिस ना हो। आज की आपकी पहली अपडेट है, हाल ही में वित्त मंत्री द्वारा घोषित किया गया प्लेटफॉर्म pm-e-viddhya किन छात्रों को ध्यान में रखकर शुरू किया गया है? कक्षा पहली से बारहवीं तक के छात्रों हेतु, स्नातक छात्रों हेतु, स्नातकोत्तर छात्रों हेतु या शोध कर रहे विद्यार्थियों हेतु। देखिए आपका राइट ऑप्शन है इसमें कक्षा पहली से बारहवीं तक के छात्रों हेतु। देखिए covid-19 के कारण जो शैक्षिक वर्ष सुचारू रूप से नहीं चल पा रहा है, उसके कारण अभी हाल ही में vitta mantralay के द्वारा, मतलब वित्त मंत्री ने एक घोषणा की है प्रधानमंत्री ई विद्या पोर्टल लॉन्च करने की, जिसके अंतर्गत 12 डीटीएच चैनल होंगे जो कि पहली क्लास से 12th class तक, बारहवीं क्लास तक के बच्चों के लिए होंगे, जिसमें एनसीईआरटी का पूरा पाठ्यक्रम कवर किया जाएगा। इसी के साथ में भारत सरकार छात्रों के भावनात्मक सुधार के लिए एक प्लेटफॉर्म मनोदर्पण भी शुरू करने जा रही है। इसमें क्लासेस कैसे चलेंगी? 12 नए डीटीएच चैनलों में प्रतिदिन प्रत्येक पाठ्यक्रम की 6 घंटे की क्लास रहेगी और 3 रिपीट टेलीकास्ट के साथ में वे सप्ताह के सातों दिन चलेंगी। ठीक है, तो इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है, रोजगार प्रोत्साहन हेतु vitta mantralay द्वारा हाल ही में मनरेगा योजना हेतु कितनी राशि का अतिरिक्त आवंटन किया गया है? 10,000 करोड़, 20,000 करोड़, 30,000 करोड़ या 40,000 करोड़। देखिए covid-19 के चलते कई सारे श्रमिक अपने राज्यों को वापस जा रहे हैं एवं जिससे कि बड़ा एक रोजगार का संकट खड़ा हो गया है। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा जो आर्थिक पैकेज घोषित किया गया है उसके अंतर्गत 40,000 करोड़ रुपए मनरेगा योजना के लिए आवंटित किए गए हैं। बजट में सरकार ने मनरेगा के लिए 61,000 करोड़ रुपए का आवंटन किया था और 40,000 करोड़ रुपए अभी हाल ही में आवंटित किए गए हैं। इस हिसाब से 1,01,000 करोड़ रुपए कुल अभी तक मनरेगा के लिए आवंटित किए जा चुके हैं। और देखिए मनरेगा योजना जो है उसका फुल फॉर्म होगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। अधिनियम लाया गया था पाँच दो हज़ार पाँच में और इस अधिनियम के अंतर्गत क्या है, सरकार रोजगार की गारंटी देती है उन श्रमिकों को जो कि न्यूनतम मजदूरी दर पर लगभग साल में 100 दिवसों का काम ढूंढ रहे हैं, या सरकार उन्हें 100 दिन का काम लगभग इसमें न्यूनतम देती है। ठीक है, इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। आपकी नेक्स्ट अपडेट है आज की, किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में राजीव गांधी किसान न्याय योजना प्रारंभ की गई है? महाराष्ट्र, राजस्थान, छत्तीसगढ़ या पंजाब। आपका राइट ऑप्शन है छत्तीसगढ़। देखिए 21 मई 2020 को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि है उस दिन छत्तीसगढ़ में इस योजना को प्रारंभ किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत 2019 में पंजीकृत और उपार्जित रकबे के आधार पर धान, मक्का और गन्ना फसल के लिए दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से किसानों को सहायता अनुदान राशि उनके खातों में ट्रांसफ़र की जाएगी। ठीक है, यह इस योजना का उद्देश्य है। अब बात आई है छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर, सीएम है भूपेश बघेल और राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में किस उद्योगपति ने प्रसिद्ध जापानी bank सॉफ्ट bank के बोर्ड से इस्तीफा दिया है? आपके ऑप्शंस हैं Jeff Bezos, Warren Buffett, Jack Ma या मुकेश अंबानी। देखिए राइट ऑप्शन है आपका जैक मा। देखिए चीनी अरबपति हैं जैक मा, जिनकी कंपनी थी अलीबाबा, से भी इन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया था और उसके बाद में भी हाल ही में सॉफ्ट bank ग्रुप से भी इन्होंने बोर्ड से मेंबरशिप से इस्तीफा हाल ही में दे दिया है। देखिए जापानी कंपनी जो सॉफ्ट bank है वो हाल जो वो इन्वेस्टमेंट बैंकर सॉरी कंपनी है और उन्होंने क्यों इस्तीफा दिया है? वीवर्क जैसे जोखिम भरे निवेश को लेकर संघर्षपूर्ण स्थितियों के कारण इन्होंने इस्तीफा दिया है। बात आई है सॉफ्ट bank की, तो सॉफ्ट bank की स्थापना हुई थी 1981 में, 1981 में। फाउंडर हैं माया मासायोशी सन और हेड क्वार्टर है टोक्यो जापान में। की पीपल है मासायोशी सन जो फाउंडर एवं सीईओ हैं। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? 17 मई, 18 मई, 19 मई या 20 मई? देखिए 18 मई। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस सबसे पहले मनाया गया था 1983 में यूएन की पहल के ऊपर। ठीक है, अब हाल ही में हर साल इसे मनाया जाने लगा है और इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? लोगों को संग्रहालय एवं पुरातन चीज़ों की महत्ता के प्रति जागरूक करना। और एक फैक्ट और आपको जानना चाहिए इसमें से कि देश में सर्वाधिक संग्रहालय जो है तो कहाँ है? madhyapradesh में है। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा राज्य में आरटीआई हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तर प्रदेश या madhyapradesh. देखिए राइट ऑप्शन है पंजाब। देखिए पंजाब के मुख्यमंत्री हैं अरविंदर सिंह। उन्होंने हाल ही में आरटीआई संबंधित प्रश्नों के त्वरित उत्तर पाने के लिए 100 लोगों के लिए क्या किया है, एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। और उन्होंने ये हेल्पलाइन नंबर जारी करते वक्त कहा है कि यह लोगों को भारत के संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए में दिए गए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का पूरा उपयोग करने में सक्षम बनाएगा। ठीक है, बात आई है आरटीआई एक्ट की, तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 में लेके आया गया था। इसकी एक्सटेंशन कहाँ तक है, विस्तार कहाँ तक है? होल ऑफ इंडिया, पूरे भारत में विस्तृत है। कश्मीर को अगस्त 2019 में भारत सरकार 370।
धारा हटाने के बाद में वहाँ पर भी ये अधिनियम अब लागू हो गया है। और इसके एक्ट के प्रोविजंस क्या क्या हैं कि जो भी पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं उसमें कोई भी व्यक्ति जो इंडियन सिटीजन है वह कोई भी सूचना की मांग कर सकता है, उसे वह सूचना तीस दिवसों के भीतर प्रदान की जाती है। और अगर वह उसकी लाइफ एंड लिबर्टी से अगर रिलेटेड है तो उसे 48 आवर्स में वो सूचना उपलब्ध कराई जाती है। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। आज की आपकी नेक्स्ट अपडेट है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को हाल ही में कितने वर्ष पूर्ण हुए हैं? तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष या छः वर्ष? आपका राइट ऑप्शन है चार वर्ष। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एक मई 2016 को यूपी के बलिया में इस योजना की शुरुआत की गई थी और पाँच करोड़ कनेक्शन बांटने का इसका लक्ष्य था। परंतु हाल ही में सरकार ने इसका अच्छा रिस्पांस देखते हुए सात करोड़ कनेक्शन ऐसे लोगों को बांटे हैं और लगभग आठ करोड़ लोगों को इससे जोड़ा है। ठीक है, और हाल ही में जो पेट्रोलियम मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, इनके द्वारा एक छोटा पाँच किलो का सिलेंडर की सुविधा भी देने की इसमें योजना बनाई जा रही है, जिससे कि गरीब लोगों को और ज़्यादा इससे फ़ायदा मिल सके। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में आयोजित की गई वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की तिहत्तरवीं बैठक में भारत की ओर से किसने हिस्सा लिया? डॉक्टर हर्षवर्धन, नरेंद्र मोदी, एस जयशंकर या अश्विनी कुमार? देखिए राइट ऑप्शन है डॉक्टर हर्षवर्धन। डब्ल्यू एच ओ की अभी हाल ही में तिहत्तरवीं दो दिवसीय विश्व स्वास्थ्य सभा की बैठक आयोजित की गई थी 18-19 मई को, जिसमें पहले दिन डॉक्टर हर्षवर्धन जो कि हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री उन्होंने इसमें भाग लिया है। और देखिए क्या हुआ इस बैठक में, विश्व स्वास्थ्य सभा में covid-19 से संबंधित मुद्दों पर निष्पक्ष जांच हेतु ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक मसौदा पेश किया गया है और बासठ देशों के गठबंधन ने इसका समर्थन किया है। इन बासठ देशों में बना कनाडा, बांग्लादेश, रूस, इंडोनेशिया, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, ब्रिटेन और जापान देश देश भी शामिल हैं। ठीक है, कहाँ आयोजन किया जा रहा है इसका? स्विट्जरलैंड या जिनेवा में। ठीक है, राइट, सॉरी अपडेट आपकी नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार द्वारा राज्य में धारा 144 अगले तीन माह तक लागू करने का फैसला किया गया है? पंजाब, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या छत्तीसगढ़? देखिए आपका राइट ऑप्शन है छत्तीसगढ़। देखिए कोरोना वायरस से महामारी के चलते अलग-अलग राज्यों के प्रमुख अलग-अलग तरीके के जो स्टेप्स उठा रहे हैं, उसी तारतम्य में छत्तीसगढ़ ने आगामी तीन वर्ष तीन महीने के लिए जो सीआरपीसी की धारा 144 है उसे लागू करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं और जिलों के संबंधित अधिकारियों को इसके निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं और मतलब तीन महीने तक अब यहाँ पर धारा 144 लागू रहेगी। ठीक है, आपकी नेक्स्ट अपडेट है आज की, हाल ही में अनीसुज्जमान का निधन हुआ, वे कौन थे? प्रोफेसर थे, अभिनेता, वैज्ञानिक या राजनेता? आपका राइट ऑप्शन है प्रोफेसर थे। बांग्लादेश के प्रमुख साहित्यकार, शिक्षाविद और प्रोफेसर थे अनीसुज्जमान और बांग्ला साहित्य कमेटी थी उसके कई टाइम तक अध्यक्ष भी रहे और 2014 में भारत सरकार के द्वारा इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है। ठीक है, अब आते हैं उस क्वेश्चन पे जो आपके लिए दिया गया था। कल के प्रश्न का उत्तर है, कोरोना वायरस महामारी के चलते देशव्यापी लॉकडाउन कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? आपका ऑप्शन थे 28 मई, 29 मई, 30 मई, 31 मई। इसका राइट ऑप्शन है 31 मई। लॉकडाउन फोर जो बढ़ा दिया गया है वो बढ़ा दिया गया है 31 मई तक के लिए। आज के लिए आपका प्रश्न है, पर्यटन मंत्रालय द्वारा चलाई जा रही वेबिनार श्रृंखला का बीसवें वेबिनार का शीर्षक क्या था? Uttarakhand a heaven, exploring river Nila, Punjab beyond the brochure या मैसूर क्राफ्ट कारवां ऑफ कर्नाटक। ठीक है, मैं आज आपसे फिर से एक बार कहूँगा कि अगर आप अपना कमेंट बॉक्स में उत्तर लिखें तो उसे डिटेल में लिखा करें, क्योंकि जो चीज़ें आप एक बार डिटेल में लिख देते हैं उन्हें आप दोबारा कभी भूलते नहीं हैं। इस दोस्त इस वीडियो में दोस्तों आपके लिए आज इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करें, अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा तो कमेंट बॉक्स में अपने सजेशंस दें और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।